जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ और भगवान से आपकी खुशहाली की कामना करती हूँ। सो, दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सबको thanks कहना चाहूँगी कि आप सबने मेरी वीडियो लाइक करी, सब्सक्राइब करी और मुझे इतना सपोर्ट दिया, और आशा करती हूँ आगे भी आप लोग मुझे अपना सपोर्ट ऐसे ही देते रहेंगे सो that मैं अच्छे अच्छे टॉपिक्स पे आपके लिए वीडियो बनाऊँ और आप उसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी हिट कर दें ताकि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम भी आपके पास पहुँच जाए। सो, दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक है टिप्स फॉर BRIDES. जैसे कि आप सबको पता है आजकल शादियों का सीज़न चल रहा है, स्पेशली ये BRIDES के लिए है, तो हम सारी बातें BRIDES की साइड के लिए ही करेंगे। जब लड़की का घर बदलता है, हर लड़की बहुत घबराई हुई होती है कि ससुराल में जाएंगे, कैसे करना चाहिए, कैसे उठें, कैसे बैठें, कैसे बिहेव करें, किसी को उनकी बात बुरा ना लगे। तो आज मैं आपको सब इन चीज़ों के बारे में बताऊंगी और आशा करती हूँ ये टिप्स आपको बहुत हेल्पफुल रहेंगे और आपकी नई मैरिड लाइफ सक्सेसफुल बनाने में बहुत हेल्प करेंगे। नंबर वन, ये चीज़ आप मायके से ही सोच के जाइए कि आप जिस घर में जा रहे हैं आपको वहाँ के रूल्स रेगुलेशन रिवाजों को पहले दिन से ही फॉलो करना है, because पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती हैं। इसी तरह से हर घर के रीति रिवाज एक जैसे नहीं होते हैं। हर घर के अपने रिवाज, अपना कस्टम, अपना तरीका होता है। घर बदल गया तो आपको कस्टम को भी बदलना पड़ेगा, वहाँ के रूल्स रेगुलेशन को भी फॉलो करना पड़ेगा। और जैसे जैसे आप रूल्स रेगुलेशन फॉलो करते जाएंगे डे बाय डे, आप विश्वास मानिए वहाँ के लोगों के दिलों में आपके लिए इतनी जल्दी जगह बन जाएगी, आपको खुद भी पता नहीं चलेगा। नंबर टू, सुबह टाइम से उठिए। नई नई शादी होती है तो टाइमिंग थोड़ी डिस्टर्ब हो जाती है सोने की, जगने की, लेकिन आप अलार्म लगा के सोइए जिससे आप सुबह टाइमली उठ सकें। टाइमली उठें, अपने रूम की क्लीनिंग करें, जिससे कि कोई आपके रूम में पीछे से आता है या आप रूम में दोबारा एक बार बाहर निकलने के बाद नहीं आ पा रहे हो जल्दी, तो कोई भी आपकी पर्सनल चीज़ ना ऐसी बाहर हो जो आपको ऑकवर्ड फील हो या शाई फील हो। जल्दी से नहा लीजिए उसके बाद और रेडी होइए। रेडी ऐसे नहीं कि कुछ भी लिया और पहन लिया, नहीं, जो वहाँ के लोगों को पसंद हो, जो आपके घर में चलता हो। सूट चलते हो सूट, साड़ी चलती हो साड़ी, और उसके साथ हल्का सा पोस्ट ब्राइड लुक भी दीजिएगा तो आपकी लुक बहुत सुंदर लगेगी और आप में खुद एक कॉन्फिडेंस लेवल आएगा कि देखिए ब्राइड ब्राइड जैसी लग रही है, नॉर्मल लेडी से कुछ अलग हटके, तो आपको खुद एक कॉन्फिडेंस लेवल आएगा। दूसरा, अपने रूम से बाहर जाइए, नहा धो के बिल्कुल रेडी होके, और सुबह जितनी जल्दी हो सके, मतलब एटलीस्ट जो लेडीज़ वहाँ उस घर की टाइम जिस टाइम से उठती है तो कोशिश करिए आप भी उस टाइम से उठ जाइए। हस्बैंड सो रहे हो ना, सोने दीजिए, इट्स ओके।
नंबर थ्री, आपके घर में जो भी वहाँ का मंदिर हो, जो भी वहाँ पे पूजा का जो भी तरीका हो, भगवान को हाथ जोड़ें। उसके बाद जितने भी घर में बड़े हैं सबका पैर छू के आशीर्वाद लीजिए। मानिए ये बहुत अच्छा तरीका होता है घर में, नए घर में एडजस्ट होने के लिए और लोगों के दिलों में जगह बनाने के लिए। देखिए आप जैसे ही सबके पैर छुएंगे, एक तो सबको आपकी, आपको सबका आशीर्वाद मिलेगा, दुआ मिलेगी। और माँ विश्वास मानिए आजकल के ज़माने में, माहौल में लोगों का दुआ होना, आशीर्वाद होना बहुत ज़रूरी है। पता नहीं कब किसकी दुआ कहाँ काम आ जाए, तो ये आपको करना है। उसके बाद किचन में जो आपका नाश्ते का टाइम है, लंच में जो बनना है, उसकी सबके साथ हेल्प करिए। किचन में टाइम दीजिए, छोटे बच्चों के साथ थोड़ा खेलिए कूदिए, उनके हिसाब से एडजस्ट होइए। और कोशिश करिए कि दोपहर में आप लंच कराने के बाद, किचन का पूरा काम निपटाने के बाद अपने रूम में जाएं जब रेस्ट का टाइम हो। नई नई शादी हुई है, इसका मतलब ये नहीं कि आप सारा दिन रूम में पैक रहें, नहीं, वो अच्छा नहीं लगता है। आपको रेस्ट के टाइम पे दोपहर में काम निपटा के अपना जाइए, रात का डिनर निपटा के, किचन का काम निपटा के, तब आप अपने रूम में जाइए रेस्ट करने के लिए। इससे बहुत अच्छा लगेगा। और जितना ज़्यादा टाइम आप फैमिली के साथ स्पेंड करेंगे, उतनी जल्दी आप सबको समझ पाएंगे, सबकी आदतें पता लगेंगी, किसको क्या पसंद है, किसको नहीं पसंद है, किसका नेचर कैसा है, कौन आपसे क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और विश्वास मानिए इतनी जल्दी आप मिक्सअप हो जाएंगे कि आपको खुद ही नहीं लगेगा कि अभी थोड़े दिन ही तो हुए हैं शादी को, आपको लगेगा पता नहीं कितने दिन से आप सबके साथ में रह रहे हो। नेक्स्ट, जब भी आप घूमने जाएं, नई नई शादी होती है, सब लोग घूमने जाते हैं, लेकिन कोशिश करिए आप जब भी घूमने जाएं, एक बार अकेले जाएं तो दूसरी बार फैमिली के साथ जाएं। ऐसा फैमिली को बहुत अच्छा लगेगा ऐसा करने से, और ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप उनके साथ जल्दी मिक्सअप हो पाओगे, वो आपके साथ मिक्सअप हो पाएंगे। और फैमिली के साथ जाने में, घूमने में, आप कहीं भी जाएं, नॉर्मल मूवी भी जाएं, लेकिन वो जो मज़ा होता है वो अकेले जाने में नहीं है। अकेले का अपना मज़ा है, फैमिली के साथ अपना मज़ा है। तो आप कोशिश करिए कि फैमिली के साथ जाएं। नंबर लास्टली, आपको क्या करना है, आपको कोशिश करनी है कि आप वहाँ के, मैं फिर भी बोल रही हूँ बार बार, वहाँ की चीज़ों को समझिए, देखिए किसका नेचर कैसा है, अंडरस्टैंड करिए, सो that आप जल्दी से वहाँ मिक्सअप हो जाएं। और एक बहुत ज़रूरी चीज़, कुछ चीज़ें ज़रूरी होती हैं जिनके वजह से स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आती है, जैसे साड़ी पहनना नहीं आता है, क्विक मेकअप करना नहीं आता है, मीठा आता तो है, हाँ ठीक है आता है बना लेंगे, नहीं, आप घर पे ही शादी से पहले प्रैक्टिस करके जाइए, सो that जब आपसे पहली बार किचन में कुछ मीठा बनवाया जाए वो इतना परफेक्ट बने, इतना परफेक्ट बने कि पूरी फैमिली के दिलों में उसकी मिठास हमेशा रहे, वो कभी ना भूलें। ठीक है, आना एक अलग बात है और परफेक्टली आना एक अलग बात है, तो हमको परफेक्ट बनना है तो उसकी प्रैक्टिस अच्छे से करके जाइए। बात रही जल्दी साड़ी पहनने की, क्विक ग्लोई मेकअप करने की। तो मेरी कोशिश रहेगी, अगर आप लोग सब लोग सजेस्ट करेंगे, कमेंट करके बताएंगे, तो मैं आपको ज़रूर ये वीडियोस बना के दूंगी कि quick makeup within five minutes glowy makeup कैसे करें, विद इन फाइव मिनट्स साड़ी कैसे ड्रेप करें, मीठा बनाना है तो उसका रेशियो उसमें क्या होना चाहिए। बहुत आसान चीज़ें होंगी और बहुत सिंपल तरीके से होंगी, जो आपको सीखने में मज़ा भी आएगा और आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो सही लगा हो, मेरा सजेशन सही लगा हो, तो प्लीज़ आप इन सबको ज़रूर मानिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपके ये टिप्स काम आए कि नहीं आए। मुझे बहुत खुशी होगी। और मैं सबको हैप्पी मैरिड लाइफ बोलती हूँ। भगवान करे आपकी शादीशुदा ज़िंदगी हमेशा बरकरार रहे और खुशहाली आपके जीवन में रहे। मैं बार बार बोल रही हूँ, इन टिप्स को ज़रूर फॉलो करिएगा, इनसे आपको ज़रूर हेल्प मिलने वाली है। ये कोई बहुत नई अनोखी बातें नहीं है, लेकिन सब कुछ पता होने के बाद भी हम लोग कई बार ये सारी चीज़ें नहीं करते हैं, कुछ चीज़ें रह जाती हैं। तो कुछ ही चीज़ें स्टार्टिंग के लिए हैं, जो आप करेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है और आपके फैमिली में आपके रिलेशनशिप इतनी जल्दी स्ट्रॉन्ग बन जाएंगे कि आपको खुद भी नहीं पता लगेगा और आपको ऑकवर्ड भी फील नहीं होगा कि नया घर है, मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। ये बहुत नेचुरल चीज़ है, मेरे साथ भी हुआ था, मेरे को भी सबको जानती थी लेकिन फिर भी बहुत घबराहट थी। लेकिन ये सब चीज़ें करने के बाद डे बाय डे मैं फैमिली मिक्स होती गई और आज इतनी मिक्स हो गई हूँ कि मुझे लगता ही नहीं कि मेरा ससुराल कौन सा और मायका कौन सा है। सो, आपको भी ये सब करना है, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। बात रही नेक्स्ट कमिंग वीडियोस की, उसके लिए मैं आपसे कहूँगी आप मुझे कमेंट्स करके बताएं आप नेक्स्ट टॉपिक्स क्या चाहने वाले हैं। मेकअप के लिए चाहिए, साड़ी ड्रेपिंग के लिए चाहिए, कुकिंग में चाहिए, जो मीठी चीज़ें हैं जो शादी के बाद तुरंत बनानी पड़ती हैं बहुत सिंपल और ईजी तरीके से, तो वो भी मैं आपके लिए करके वीडियोज़ बना के अपलोड करूँगी, शायद उससे भी आपको काफ़ी हेल्प मिले। पर आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आपको ये मेरी वीडियोस कैसी लगी और आज आपको मेरे सजेशन जो मैंने दिए आपको कैसे लगे, आप उसको मानेंगे नहीं मानेंगे, और जिन्होंने माना उनको कितनी हेल्प मिली। मानिए, दिल से मानिए, मुझे बहुत खुशी होगी। और मैं आप सबको happy married life बोलती हूँ। भगवान करे आपकी शादी हमेशा खुशहाल रहे और आप हमेशा खुश रहें। और मैं बार बार बोलूँगी मेरी वीडियोस को प्लीज़ सपोर्ट करिए और मुझे कमेंट्स करके बताइए नेक्स्ट टॉपिक्स आप किन पे वीडियोस देखना चाहेंगे। मेरी पूरी कोशिश रहेगी मैं आपकी सारी रिक्वायरमेंट्स को पूरी करूँ। तो आज के लिए इतना ही बहुत है दोस्तों। सो राधे राधे दोस्तों।